हेलो दोस्तों, आप सभी का मैं अपने YouTube channel Prashant education hub में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का टॉपिक है हमारा एज्यूमिंग mean method. आज हम इसी मेथड से क्वेश्चन करने वाले हैं और इस मेथड को आज हम सीखेंगे। दोस्तों हो सकता है आपका एग्जाम में इस इस topic से आपका एक question पूछा जाए, तो उसको किस तरीके से करना है एग्जाम में आज हम वही सीखेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें एज्यूमिंग mean method, जैसे आपका इसका जो हमें mean निकालना होता है वो तीन मेथड से निकलता था। सबसे पहला तो हमारा कौन सा था दोस्तों, डायरेक्ट मेथड है, वो आपने नाइन्थ में भी सीखा होगा डायरेक्ट मेथड को। फिर जो हमारा स्टेप डेविएशन मेथड था, जो दोस्तों इस बार कट गया है, स्टेप डेविएशन मेथड क्या हो गया आपका इस बार कट गया है, तो उससे उससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। पूछा कहाँ से जाएगा दोस्तों, एज्यूमिंग mean method से पूछा जाएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं एज्यूमिंग mean method को करेंगे कैसे, ठीक है। तो देखिए जो हमारा फॉर्मूला है, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है इसका फॉर्मूला है कि हमारा फॉर्मूला क्या है एज्यूमिंग mean method का, ये हमारा क्या है फॉर्मूला है, ठीक है। ए प्लस में sigma F I D I upon में सिग्मा एफ आई, तो ये हमारा हो गया दोस्तों, ठीक है। अब देखिए डी आई कैसे निकलता है, डी आई हमारा निकलेगा एक्स आई अपॉन में एक्स आई माइनस ए, ठीक है। इस तरीके से हमारा डी आई निकल जाएगा। अब हमें देखिए दोस्तों यहाँ पे एक्स आई कैसे निकालेंगे, एक्स आई कैसे निकलता है हमारा upper limit plus lower limit divided by two, तो इस तरीके से हमारा निकलता है। तो जैसे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे एक हमारा क्वेश्चन है, क्या है, हमें एक तो हमें वो दे रखा है, क्लास दे रखा है, ठीक है, और हमारी एक फ्रिक्वेंसी दे रखी है। तो सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे इस वाले क्वेश्चन में कि इसका टेबल कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले जो टेबल है ये तो हमारा सी आई आ गया, सी आई आ गया, सी आई क्या है हमारा जीरो से दस, दस से बीस, बीस से तीस, तीस से चालीस, चालीस से पचास, ये हमारा हो गया सी आई, ठीक है। और इसी तरीके से हमारा हो जाएगा यहाँ पे फ्रिक्वेंसी, ठीक है, ये हो गया हमारा seven, ten, fifteen, eight, ten. अब हम यहाँ पे निकालेंगे एक्स आई, ठीक है, इसको इस तरीके से कर दीजिए। हम यहाँ पे एक्स आई, एक्स आई का क्या होगा, upper limit plus lower limit divided by two. तो यहाँ पे देखिए जीरो प्लस टेन क्या हो जाएगा टेन, टेन को टू से डिवाइड करेंगे तो फाइव आ जाएगा। यहाँ पे देखिए टेन प्लस ट्वेंटी कितना होगा थर्टी, थर्टी को कैसे कितना आ जाएगा फिफ्टीन। अब इन दोनों का गैप देखिए कितना है टेन है, तो टेन टेन इसमें अगले में प्लस कर दीजिए कितना होगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ऐसे ही हमारा थर्टी फाइव हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा हमारा फोर्टी फाइव। तो इस तरीके से क्या निकल गया हमारा एक्स आई निकल गया। अब हमें एज्यूम करना है, यानी कि हमें क्या एज्यूम करना है, ए हमें एज्यूम करना है कि ए हमारा क्या होगा, ठीक है। तो देखिए ये नंबर कितना है एक दो तीन चार पाँच, पाँच है, तो हमेशा क्या लेंगे बीच वाला लेंगे इसका एज्यूम मेथड। तो ए बराबर क्या हो गया हमारा ट्वेंटी फाइव। ऐसे डी आई निकालेंगे तो डी आई का फॉर्मूला क्या था एक्स आई माइनस में ए, ठीक है। तो देखिए एक्स आई क्या है यहाँ पे फाइव माइनस में ट्वेंटी फाइव, तो क्या आ गया हमारा माइनस में ट्वेंटी आ गया। फिफ्टीन माइनस ट्वेंटी फाइव कितना आ जाएगा माइनस में टेन आ जाएगा। ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी फाइव क्या आ जाएगा जीरो हो जाएगा। थर्टी फाइव माइनस में ट्वेंटी फाइव कितना हो जाएगा टेन हो जाएगा। फोर्टी फाइव माइनस ट्वेंटी फाइव कितना हो जाएगा हमारे पास ये ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा क्या आ गया है डी आई आ गया हमारा।
अब देखिए, अब हम निकालेंगे ये निकालेंगे sigma F I D I, ठीक है। सिग्मा मत लगाइए यहाँ पे, एफ आई डी आई निकालिए पहले। एफ आई डी आई निकालेंगे, यानी मल्टीप्लाई सेवन को ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस में वन फोर्टी आ जाएगा, टेन को टेन से करेंगे तो माइनस में क्या आ गया हमारा हंड्रेड आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जब फिफ्टीन को जीरो से करेंगे तो जीरो आ जाएगा, एट को जब टेन से करेंगे तो हमारा एट्टी आ जाएगा, और जब टेन को ट्वेंटी से करेंगे तो टू हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जब हम प्लस करेंगे इन दोनों को तो माइनस माइनस प्लस होता है, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारे पास ये टू हंड्रेड फोर्टी हो जाएगा, और इन दोनों को अगर जो हम प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास टू हंड्रेड एट्टी आ जाएगा। अब देखा जाए अगर जो हमारे पास आया क्या है दोस्तों, माइनस में टू फोर्टी प्लस में कितना आया है टू एट्टी, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा हमारे पास फोर्टी आ जाएगा, यानी कि sigma F I D I बराबर कितना आ जाएगा फोर्टी। सिग्मा का मतलब क्या होता है दोस्तों, समीशन, यानी कि टोटल सम कितना आ गया हमारे पास, ये फोर्टी आ गया। अब यहाँ पे अगर जो हम सम करके देखेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों हमारा ये फिफ्टी हो जाएगा, कितना आ जाएगा ये फिफ्टी, ठीक है, ये आ गया हमारा। अब देखिए अब सब हमारा सॉल्यूशन हो गया। अब हम क्या करते हैं फॉर्मूले में इसको हम पुट करते हैं, ठीक है। टेबल बनने के बाद फॉर्मूला पुट करते हैं, यानी कि एक्स बार बराबर mean निकालना है तो A plus sigma F I D I upon में सिग्मा एफ आई, ठीक है। अब ए कितना था हमारा ट्वेंटी फाइव और हमारा डी कितना है दोस्तों यहाँ पे आया फोर्टी और एफ कितना हमारा फिफ्टी, ठीक है। इससे कट जाएगा हमारा एक जीरो सिक्स जीरो, यहाँ पे आएगा twenty five upon four by five, ठीक है। अब हम देखें यहाँ पे ट्वेंटी फाइव प्लस इसको हम लिख सकते हैं क्या जीरो पॉइंट एट लिख सकते हैं, तो हमारे पास कितना आ गया ट्वेंटी फाइव पॉइंट जीरो एट। तो इस तरीके नहीं जीरो एट नहीं आएगा, ये आएगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट एट आ जाएगा, ठीक है, गलती होगी। यहाँ पे देखिए ट्वेंटी फाइव पॉइंट एट आ जाएगा। ये क्या आ गया दोस्तों हमारे पास mean आ गया। देखा कितना ईजी तरीके से हमारा mean आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों एक और क्वेश्चन लेके करते हैं, अब हम सही से समझेंगे इसे कैसे होगा हमारा। तो देखिए हमारे पास ये जो सबसे पहले ये दे रखा है ऐसे क्वेश्चन आएगा, ठीक है, घबराइए मत बिल्कुल। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से क्वेश्चन आएगा, तो करना कैसे है, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या आ गया हमारा सी आई, जीरो से एट हो गया, एट से क्या हो जाएगा हमारे पास ये सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन से हो जाएगा ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर से थर्टी टू, थर्टी टू से क्या हो गया फोर्टी, ये आ गया हमारा, ठीक है। अब हमें यहाँ पे एफ एफ आई दे रखा है, एफ आई लिख लेते हैं, क्या है फाइव सिक्स फोर थ्री टू, ये हो गया हमारा एफ आई। एक्स आई निकालने के लिए अभी मैंने बताया था upper limit plus lower limit divided by two, तो जीरो में एट को प्लस करेंगे तो एट ही आएगा, तो यहाँ पे फोर हो जाएगा। और एट में जब हम सिक्सटीन में एट को जोड़ेंगे ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में करेंगे तो टू, गैप देखेंगे कितना आ रहा है हमारा, एट का गैप आ रहा है, तो एट और प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी हो जाएगा, ट्वेंटी हो जाएगा तो ट्वेंटी एट हो जाएगा, और ट्वेंटी एट में एट से करेंगे थर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। एग्जाम में दोस्तों देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, आपके पास टाइम होना चाहिए, किस तरीके से आप टाइम को बचाएं। और जब मेरे को पता है इस तरीके से हो सकता है तो जरूरी थोड़ा ना कि मैं हर जगह पे इसको डिवाइड करके देखता रहूँगा, ठीक है। तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए ये एक्स आई आ गया हमारा, अब यहाँ पे आएगा हम, हम निकालेंगे यहाँ पे डी आई, ठीक है। डी आई निकालना है तो डी आई का फॉर्मूला क्या था, एक्स आई माइनस में ए, ये तो हमें फॉर्मूला पता है। अभी हमने ए नहीं माना, ए हम लेट करेंगे, देखेंगे पहले काउंट करेंगे कितने नंबर है, एक दो तीन चार पाँच।
पाँच है तो ये हमारा ए ए कितना हो गया दोस्तों हमारा ट्वेंटी ए हमारा आ गया ट्वेंटी ए ट्वेंटी हमने लेट कर लिया, इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए फोर माइनस में ट्वेंटी कितना हो जाएगा, माइनस में सिक्सटीन आ जाएगा। यहाँ पे देखिए ट्वेल्व माइनस में ट्वेंटी कितना आ जाएगा, माइनस में एट आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ट्वेंटी माइनस में ट्वेंटी तो कितना आ गया हमारे पास, ये आ जाएगा हमारे पास, ये जीरो आ जाएगा। जीरो आते के साथ जहाँ नीचे वाले नंबर से क्या करेगा, ये रिपीट करना चाहिए, ठीक है। क्या करेगा ये, जो जीरो आ जाएगा तो क्या करेगा, नीचे वाले नंबर से रिपीट करना चाहिए, यानी कि ट्वेंटी एट माइनस में ट्वेंटी कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। थर्टी सिक्स माइनस में ट्वेंटी यानी भी क्या आना चाहिए दोस्तों, यहाँ भी सोलह आना चाहिए, ठीक है। तो ये आ गया हमारा। अब हम यहाँ पे निकालेंगे, क्या निकालेंगे, एफ आई डी आई निकालेंगे। एफ आई डी आई इसको माइनस करके माइनस में एट्टी हो जाएगा, इसको क्या कहते हैं माइनस में फोर्टी एट आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों कितना आएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा, और ये कितना आएगा, थर्टी टू आ जाएगा, और ये हमारा जीरो आ गया, ठीक है। तो ये हमारा बच, अगर सीट बच जाता तो यहाँ पे इन दोनों को प्लस करके हम देख सकते हैं आराम से, पेंसिल से कीजिएगा एग्जाम में, ठीक है, ऐसे करना मत, ठीक है। देखो यहाँ पे सबसे पहले इन दोनों को हम प्लस कर लेते हैं, कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा, और ट्वेल्व माइनस में कितना आ गया, वन टू एट आ गया। अब इन दोनों को जोड़ लेते हैं तो कितना आ जाएगा हमारे पास, ये सिक्स हो जाएगा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा फाइव फिफ्टी सिक्स आ गया। अब देख, अब इसको माइनस कर लीजिए तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, और यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारे पास, ये सेवन आ जाएगा। तो कितना आ गया हमारा सेवेंटी टू, यानी कि सेवेंटी टू किसका माइनस में आया। तो sigma F I D I क्या आया हमारा माइनस में सेवेंटी टू, कैसे आया ये हमें इस तरीके से माइनस में वन ट्वेंटी प्लस में फिफ्टी सिक्स, कितना आ गया माइनस में सेवेंटी टू, ये हमारा इस तरीके से ये आ गया, ठीक है। आप समझ में आ गया होगा सही से। तो ये हमारा जब हमारा एक टेबल बन गया तो अब हम फॉर्मूला लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। फॉर्मूला क्या था हमारे पास, mean बराबर में एक्स बार बराबर क्या था, A plus sigma F I D I upon में सिग्मा एफ आई, ठीक है। तो ये तो हमारा फॉर्मूला था। ए की वैल्यू कितनी है हमारी, ट्वेंटी है, प्लस में सिग्मा एफ आई क्या है, माइनस में सेवेंटी टू आ गया हमारा, और यहाँ पे एफ आई कितना था दोस्तों, अगर जो हम इसको प्लस करेंगे, प्लस करके देखेंगे कितना आ जाएगा हमारा, ट्वेंटी आ जाएगा। तो क्या आ गया हमारे पास, सिग्मा एफ आई कितना था हमारा, ट्वेंटी आ गया इनको जोड़ने के बाद, तो ये ट्वेंटी हो गया, ठीक है। अब देखिए कितना आ जाएगा, ट्वेंटी प्लस में माइन नहीं, यहाँ पे माइनस में सेवेंटी टू अपॉन में ट्वेंटी, ये हमारा बन गया, ठीक है। अब देखिए इसको काट दीजिए, काट दीजिए तो टू से काटेंगे तो टेन आ जाएगा, और यहाँ पे काटेंगे कितना आएगा, थर्टी सिक्स, ठीक है, माइनस में रहेगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो अब बनेगा हमारे पास क्या बनेगा, ट्वेंटी प्लस माइनस में थर्टी सिक्स अपॉन में टेन, यहाँ पे क्या पॉइंट आ जाएगा हमारे पास, तो यहाँ पे क्या ट्वेंटी माइनस में थर्टी सिक्स, तो यहाँ पे कितना है सिक्सटीन पॉइंट फोर, आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास, ये क्या आ गया हमारा, ये mean की वैल्यू हमारी इस तरीके से।